हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Yuva 3 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन से कभी भी कॉल करते हैं तो आपके फ़ोन की जो कॉल होती है ना वो सेंड नहीं हो पाती। तो इस problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी कभार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते हैं ना तो फ़ोन हमारे फ़ोन की जो कॉल होती है वो सेंड नहीं हो पाती, यानी किसी को कॉल हमारी लग, लग नहीं पाती है जब भी हम यहाँ से डायल करते हैं तो, ठीक है ना। तो दोस्तों इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो सिम कार्ड होता है ना, सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के सिम कार्ड को जो है ना सिम ट्रे की स्लॉट वन पे लगाना है। स्लॉट वन की जो जगह होती है वहाँ पे आपको सिम को लगाना है और दोबारा से फ़ोन के अंदर डाल देना है, ठीक है। इससे भी problem सॉल्व हो जाती है। अब देखिए दोस्तों, अगला प्रोसेस आपको करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना कभी कभार ये ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन की जो कॉल होती है वो सेंड नहीं हो पाती है। तो फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड सिस्टम पे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। इसके अंदर सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में दोबारा से रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। तो आपको नीचे यहाँ पे ना लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में, यहाँ हम वेट करते हैं थोड़ा सा। ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आपको ना मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है problem सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आता है, इसमें देखिए रीस्टार्ट का ये ऑप्शन है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई problem आ जाती है तो problem जो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको जो है ना ऊपर की साइड ये नेटवर्क एंड इंटरनेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये मोबाइल नेटवर्क पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको है ना सबसे नीचे की साइड आना है। सबसे नीचे की साइड आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसका अगला पेज एपीएन का होता है, इसमें सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। नीचे आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से आपको फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है ये problem सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के है ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फ़ोन में अपडेट आ जाता है हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं रहता है तो इससे हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती problem सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे नीचे सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है।
इसके अंदर आपको सबसे नीचे delete all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की जो कॉल सेंड नहीं होती है प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।